तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि गेमिंग के लिए अगर आप पीसी बिल्ड करना चाहते हैं और एकदम नए हैं आप पीसी बिल्ड में, तो आपको क्या-क्या चीज़ें लगने वाली है, इन सब चीज़ों के बारे में जो है इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊँगा। तो चलिए जो है इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो जो है देखने के बाद आपको जो है कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। तो थोड़ी सा वीडियो लंबी हो जाएगी, तो वीडियो को जो है पूरा देखिएगा, ठीक। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। देखिए, पीसी बिल्ड करने के लिए सबसे पहले चीज़ ये होती है कि आपको जो है हर एक चीज़ के बारे में पता होना चाहिए। अगर आपको पता नहीं है ना, तो आप जो है सबसे पहले रिसर्च करिए कि पीसी बिल्ड में क्या-क्या चीज़ें लगती हैं, कौन सा प्रोसेसर आपके लिए बना है, आप करना क्या चाहते हैं, ठीक, कौन सा गेम खेलना चाहते हैं, एकदम हैवी वाला गेम खेलना चाहते हैं कि एकदम कमज़ोर वाला, या कैसा गेम खेलना चाहते हैं आप, आपका मकसद क्या है। सबसे पहले तो आपको ये अपने दिमाग में बैठाना है, ठीक। बैठाने के बाद जो है आप सभी को प्रोसेसर के ऊपर रिसर्च करनी है। रिसर्च करने का मतलब ये है कि आपको जानना है कि मेरे को कौन सा प्रोसेसर लेना चाहिए। कितने लोग जो है सोच रहे होंगे कि इस वीडियो को देखकर, जैसे कि मैंने यहाँ पे A M D Ryzen 5 लिया, ठीक, तो वो जो है A M D Ryzen 5 ही नहीं लेना, ठीक है। जो मैं यहाँ पे बताने वाला वो चीज़ खरीद कर जो है आप पछता भी सकते हैं, ठीक। तो आपको जो है ये बात ध्यान देना है कि सबसे पहले आपको खुद पता होना चाहिए कि आप किस लिए जो है पीसी बिल्ड कर रहे हैं। सबसे पहले इसके बारे में जो है आप सोचिए। सोचने के बाद जो है आप प्रोसेसर के बारे में जानिए, ग्राफिक कार्ड के बारे में जाइए, जानिए कि क्या होता है और कितना ज़रूरी होता है। इन सब चीज़ों के बारे में जानना पड़ेगा। रैम के बारे में जानना है कि कौन सा जो है प्रोसेसर के साथ कौन सी रैम सपोर्ट करती है, कौन सा जो है मदरबोर्ड सपोर्ट करता है प्रोसेसर के साथ, कौन सा मदरबोर्ड जो है लगेगा ये वाले प्रोसेसर के साथ, जो आप प्रोसेसर सेलेक्ट करेंगे उसके साथ जो है कौन सा मदरबोर्ड लगेगा, इसके बारे में जो है आपको पता होना चाहिए। तो पता कैसे होगा? आप कंप्यूटर के बारे में, सॉरी प्रोसेसर के बारे में, मदरबोर्ड के बारे में, रैम के बारे में, एसएसडी कार्ड के बारे में, ग्राफिक कार्ड के बारे में, इन सब चीज़ों के बारे में जो है सबसे पहले आपको जानना होगा कि ये होता क्या है और इसका जो है इस्तेमाल कैसे करते हैं या ये इस्तेमाल कैसे करता है, कंप्यूटर में काम क्या करता है, ये सब चीज़ें जो है आपको पता होना चाहिए, ठीक। तो चलिए जो है शुरू करते हैं। मैं जो है यहाँ पे अपने हिसाब से यहाँ पे जो है पार्ट रखा हूँ और सबसे पहले जो है मैंने प्रोसेसर यहाँ पे लिया है A M D Ryzen 5 3500X desktop processor है। इसमें जो है 6 कोर हैं। अब कितने लोगों को पता होगा, पता ही नहीं होगा कि इसमें जो कोर क्या होता है, ठीक। तो इस चीज़ को ध्यान देना है कि जितना ज़्यादा कोर रहता है उतना ही अच्छा प्रोसेसर होता है, ठीक। तो इसमें जो है 6 कोर हैं और 4.1 गीगाहर्ट्ज़ की जो है इसकी स्पीड है।
ठीक, ये जो स्पीड है इसकी जो है मैक्सिमम मतलब अधिकतम जो है इसकी स्पीड जो है 4.1 गीगाहर्ट्ज़ की रहती है। अब जब चलिए जो है मैं आपको अपना कंप्यूटर दिखा देता हूँ। ये देखिए सीपीयू, ठीक है, मेरी जो स्पीड अभी जो चल रही है वो 4.0309 गीगाहर्ट्ज़ पे चल रही है। इसमें देखिए 12 कोर है और 24 थ्रेड है। इसका मॉडल नंबर है ए एम डी राइजन नाइन उनतालीस सौ एक्स टी, बारह कोर प्रोसेसर यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये कोर जो है मायने रखता है, प्रोसेसर लेते समय जो है आपको कोर के बारे में पता होना चाहिए। ठीक, तो ये हो गया भैया कोर। अब ये जो बेस स्पीड यहाँ पे क्या होती है, बेस स्पीड का मतलब ये होता है कि ये जो है मिनिमम इसकी स्पीड जो है three point eight zero gigahertz तक जो है इसकी स्पीड नीचे, इससे नीचे नहीं हो सकती, इससे ऊपर ही रहेगी। ठीक है, तो ये जो है इसकी बेस स्पीड है। और मैक्सिमम स्पीड जो है इसकी है वो शायद अभी देखना पड़ेगा, 4.8 गीगाहर्ट्ज़ के आसपास की है। ठीक, इसकी मैक्सिमम स्पीड। तो यहाँ पास जो है ये भी बता रहा है कि ये जो ए एम डी राइजन फाइव पैंतीस सौ एक्स है, इसकी जो है क्लॉक स्पीड जो है मैक्सिमम है वो है 4.1 गीगाहर्ट्ज़ की। ठीक, ये चीज़ जो है यहाँ पे बता रहा है। तो ये चीज़ जो है ध्यान में देकर जो है इस चीज़ों को ध्यान में रख कर जो है हम प्रोसेसर सेलेक्ट करते हैं। और इसका जनरेशन क्या है, ये देखिए पैंतीस सौ एक्स सीरीज़ जो है इसकी चल रही है। अभी इसका जो है फाइव थाउजेंड वाला सीरीज़ भी जो है आने वाला है। ठीक, तो ये सीरीज़ भी जो है मायने रखती है। जनरेशन जैसे कि हम आई फाइव लेते हैं, सेवन जनरेशन का रहता है, तो हमेशा जो है हम बोलते हैं कि हमेशा जो है लेटेस्ट जनरेशन का नया माल लेना चाहिए। नया माल जो है वो अच्छा होता है और उसमें जो भी कमियां रहती हैं पुराने माल में उसको दूर करके जो है नया माल बनाया जाता है। ठीक, तो यहाँ पास जो है जनरेशन का भी जो है ध्यान देना चाहिए प्रोसेसर सेलेक्ट करते समय। उसके बाद जो है आप यहाँ पास देख सकते हैं कि इसकी स्पीड स्पीड जो है यहाँ पे दी हुई है, क्लॉक स्पीड। यहाँ पास जो है ये भी बताया है कि इसमें जो है कौन सी मेमोरी, मेमोरी का मतलब ये होता है कि कौन सा रैम जो है इस प्रोसेसर के साथ सपोर्ट करेगा। ठीक, तो ये चीज़ जानकारी जो है यहाँ पास दी हुई है पैंतीस सौ एम एच जेड। तो ये पैंतीस सौ एम एच जेड का मतलब ये होता है कि जो हमारा रैम रहेगा वो पैंतीस सौ एम एच जेड मेगा हर्ट्ज़ पे जो है चलेगा, वो वाला जो रैम जो है इसमें सपोर्ट करेगा। इससे ऊपर का ले लेते हैं तो ये जो है केवल इतना ही यूज़ करेगा, बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ का। ठीक है, तो इस चीज़ का भी जो है आपको ध्यान देना है। जो यहाँ पास रैम कुछ लोग जो है इससे कम ले लेते हैं, जैसे कि तीस हज़ार मेगा हर्ट्ज़ की रैम लगा देंगे इसमें, इस प्रोसेसर के साथ, तो क्या होगा कि तीस हज़ार एम एच का जो रैम होगा और इसकी मांग जो है, इसकी ज़रूरत जो है वो बत्तीस मेगा हर्ट्ज़ की है। ठीक, तो हमेशा जो है ध्यान देना चाहिए कि जब भी हम रैम सेलेक्ट करते हैं तो ये वाली चीज़ को जो है देखना पड़ेगा, प्रोसेसर में जो है जाकर झांकना पड़ेगा कि डी डी आर फोर की जो है रैम लगेगी, कौन सी टाइप की है, ये D D R four RAM है और इसमें जो है बत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ की जो है रैम लगेगी।
ठीक, तो इस चीज़ को देखकर जो है आपको रैम को सेलेक्ट करना है। ठीक, तो आगे आने वाले वीडियो में जो है और भी कई चीज़ें जो है मैं आपको बताऊंगा, और अभी जो है इस वीडियो में अभी आगे और भी कई चीज़ें जो है आपको बताने वाला हूँ। तो भैया कुल मिलाकर ये है कि आपको जो है सबसे पहले अपना पर्पस सेलेक्ट करना है, फिर उसके बाद जो है अपना प्रोसेसर सेलेक्ट कर लेना है। ठीक, आपका जो है ज़रूरत कितना है ये पता होना चाहिए, और उसके बाद जो है आप अपना प्रोसेसर सेलेक्ट कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा जो है भाषण दे दिया मैंने यहाँ पे प्रोसेसर पे। उसके बाद आता है भैया ग्राफिक कार्ड। ग्राफिक कार्ड जो है अभी तीस थ्री थाउजेंड सीरीज़ जो है वो चालू हो चुकी है इनवीडिया की। तो ये देखिए आर टी एक्स ट्वेंटी सिक्सटी है। अभी जो है इसकी कीमत जो है यहाँ पे नहीं हो रही है, लेकिन दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि अगर आप गेमिंग के लिए गेमिंग के लिए जो पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो होती है गेमिंग में वो होता है ग्राफिक कार्ड। जितना बेहतर ग्राफिक कार्ड, जितना महंगा से महंगा जो है आप अपने कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड लगाएंगे, वो उतना ही तगड़ा जो है आपका गेम उतना ही जो है तगड़ा देखने को मिलेगा और उतना ही अच्छे से जो है आप उसमें खेल सकते हैं, उसमें जो है कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। ठीक, तो ग्राफिक कार्ड जो होता है, जैसे कि हम मुर्गा बनाते हैं, ठीक है, तो मुर्गे में जो है मसाला जो होता है ना, उसी प्रकार से जो है कंप्यूटर में पीसी बिल्ड करते समय जो है आपको ये ग्राफिक कार्ड जो है वो ये मसाले का काम करता है। जितना अच्छा मसाला, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं बोल रहा हूँ कि जो है ज़्यादा से ज़्यादा लीजिएगा, एक मुर्गा बनाने के लिए जो है आपको संतुलित सभी चीज़ें जो है लगानी पड़ती। थोड़ा नमक, जितना नमक लगना चाहिए उतना ही नमक डालना चाहिए, जितना मसाला लगना चाहिए उतना ही मसाला डालना चाहिए, ठीक है। लेकिन मेन चीज़ होता है मसाला, उसी में जो है सब खेल होता है, ठीक। तो उसी प्रकार से जो है ये ग्राफिक कार्ड जो होता है ये कंप्यूटर का जब गेमिंग के लिए जो है हम कंप्यूटर बना रहे हैं ना, तो ये मसाले का काम करता है। जैसे मुर्गे में जो है मसाला का काम करता है, वैसे जो है गेमिंग के लिए पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो ग्राफिक कार्ड जो है मसाले का काम करता है, ठीक। तीसरा चीज़ है भैया मदरबोर्ड। अब देखिए ये जो मदरबोर्ड है इसका जो है आप मदरबोर्ड लेते समय क्या-क्या चीज़ें जो है ध्यान देना चाहिए, ये भी जो है मैं आप सभी को बताता हूँ यहाँ पे। तो देखिए ये जो मदरबोर्ड है एम एस आई का बी चार सौ पचास एम इसका मॉडल नंबर है। तो मदरबोर्ड सेलेक्ट करते समय जो है सबसे पहले ध्यान देना रहता है सॉकेट। प्रोसेसर को जाकर देखना पड़ेगा कि प्रोसेसर कौन से सॉकेट में जो है फिट बैठेगा। अब सॉकेट क्या होता है ये भी जो है मैं आप सभी को दिखा देता हूँ।
ये देखिए, ये वाला जो चीज़ है यहाँ पर जो बना हुआ है, इसी में जो है जाकर प्रोसेसर बैठ जाता है, उसी में जो है प्रोसेसर को लगाया जाता है और टाइट कर दिया जाता है। यहाँ पास जो है हुक रहता है, इसको खोला जाता है, फिर प्रोसेसर डाल के इस हुक को टाइट करेंगे तो ये हुक जो है टाइट हो जाएगा और प्रोसेसर लग जाएगा। और इसी को जो है सॉकेट बोलते हैं, ठीक। तो ये जो हमने प्रोसेसर जब सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर जो है सॉकेट भी लिखा रहता है। ये देखिए ए एम फोर सॉकेट में जो ये फिट बैठेगा, ठीक। तो इस सॉकेट को देखकर जो है हमको ये मदरबोर्ड सेलेक्ट करना रहता है। सबसे पहली चीज़ तो ये हो गया। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ ये है भैया कि आप इसमें जो है कितना रैम लगाना चाहते हैं। देखिए इसमें जो है चार ठो स्लॉट दिए हैं, चार जो है हम इसमें रैम लगा सकते हैं। देखिए एक दो तीन चार, ये चार स्लॉट हैं तो चारों में जो है हम रैम लगा सकते हैं, ठीक। तो ये हो गया भैया रैम लगाने के स्लॉट। अगर आप दो रैम लगाना चाहते हैं तो दो स्लॉट वाला ले सकते हैं, दो स्लॉट वाला थोड़ी सा इससे मॉडल नंबर जो है नीचे चला जाएगा, ठीक। और आपको देखना है आप चाहते क्या है मदरबोर्ड में, जैसे कि मेरे मदरबोर्ड में जो है वाईफाई की भी सुविधा थी, ठीक। मतलब कि मेरे को जो है यहाँ पास कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपना मोबाइल का हॉटस्पॉट चालू करूँगा तो मेरे मदरबोर्ड से जो है मेरा वाईफाई कनेक्ट हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पास कुछ लोग जो है H D M I cable या यू एस बी पोर्ट देखते हैं कि यू एस बी कितना लग जाएगा, कितना जो है क्या क्या चीज़ें लग जाएंगी, ये सब चीज़ें जो है चेक करके लेते हैं। अब इसके डिटेल में भी जो है हम लोग जाकर देखते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें लग सकती हैं। तो देखिए ए एम डी, ये तो इसका सॉकेट नंबर बताया कि ये जो सॉकेट नंबर है, और इसमें जो ये भी लिखा है कि डी डी आर फोर की रैम लगेगी, ठीक है। और कितना मेगाहर्ट्ज़ तक की जो है ये रैम सपोर्ट करेगा, चौंतीस सौ छाछठ। और हमारा जो प्रोसेसर है वो कितना रैम जो है सपोर्ट कर रहा है, बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की, और ये कितना कर रहा है, चौंतीस सौ छाछठ। तो हमको जो है बत्तीस सौ बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ वाला जो है ना ही रैम लेनी है, ठीक है। मदरबोर्ड हम ले सकते हैं ये वाली, ठीक। ये वाला जो मदरबोर्ड जो है सपोर्ट कर जाएगा, इसमें रैम भी जो है सपोर्ट कर जाएगी, क्योंकि यहाँ पे सॉकेट नंबर लिखा हुआ है और यहाँ पे D D R four RAM support कर रही है। और इसमें जो है एक चीज़ और रहती है कि आप जो है अमेज़ॉन पे या गूगल पे अपने प्रोसेसर का नाम लिखिए और सॉकेट लिस्ट लिखिए उसके बाद, और फिर सर्च मारेंगे तो पूरे जो है मदरबोर्ड की लिस्ट आ जाएगी कि भैया इस प्रोसेसर के लिए ये वाले मदरबोर्ड में जो है ये वाला प्रोसेसर लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आप पता लगा सकते हैं कि कौन से प्रोसेसर के लिए कौन सा मदरबोर्ड लगता है। तो यहाँ पास ये बताया है कि चौंतीस सौ छियासठ मेगाहर्ट्ज़ की जो है रैम जो है इसमें सपोर्ट करेगी। कुछ जो रैम होती है डी डी आर फोर की वो छत्तीस सौ मेगा हर्ट्ज़ की रहती है, तो वो जो है यहाँ पास सपोर्ट करेंगी, लेकिन शायद इसमें जो है काम नहीं करेंगी, ठीक है। और क्या क्या चीज़ें हैं, पी सी आई ई, ये देखिए यहाँ पास जो है ये भी चीज़ दिया है। देखिए यहाँ पास ये देखिए यह ये वाली जो जगह दिखाई दे रही है आप सभी को, इसमें जो U S B, sorry U S B बोल रहा हूँ, एस एस डी कार्ड जो है यहाँ पास लगाया जाता है, ठीक। तो यहाँ पास जो है सभी चीज़ें जो है पूरी जानकारी यहाँ पर दी हुई होती है, इनको पढ़ना पड़ता है और जानिए कि इसमें जो है क्या क्या चीज़ें लग सकती हैं, ठीक। और ये देखिए यहाँ पास ये भी लिखा है कि एम डॉट टू ये एस एस डी कार्ड होता है, इसको जो है इसका जो है यहाँ पे कौन कौन से वर्जन जो है सपोर्ट यहाँ पे करेगा, ठीक। ये हो गया। और ग्राफिक कार्ड का ये देखिए यहाँ पास स्लॉट है, ये जगह जो है ग्राफिक कार्ड की है, तो यहाँ पास जो है ग्राफिक कार्ड के बारे में भी जो है यहाँ पे बताया रहता है कि किस इसमें जो है कौन सी ग्राफिक कार्ड लग सकती है। तो ये सब चीज़ें देखकर जो है आपको मदरबोर्ड सेलेक्ट करना रहता है। तीसरी चीज़ हो गई भैया, सॉरी चौथी चीज़, चौथी चीज़ जो है वो है रैम। रैम लेते समय जो है पहले जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हमेशा जो है प्रोसेसर को देखकर जो है रैम सेलेक्ट करनी चाहिए। देखिए इस प्रोसेसर में D D R four type D D R four और कितना मेगाहर्ट्ज़ की रैम सपोर्ट करेगी, बत्तीस सौ एम एच जेड की, ठीक है। इससे ज़्यादा की अगर हम ले लेते हैं, मान के चलिए डी डी आर फोर बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे जो है मैंने रैम सेलेक्ट की है। अब मान के चलिए मैं जो है बत्तीस सौ की जगह पे जो छत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की जो मैंने रैम खरीद ली, लेकिन जब हम अपने रैम को अपने मदरबोर्ड में लगाएंगे तो हमारा जो रैम है, जो हमारा प्रोसेसर है, वो रैम का उतना ही यूज़ करेगा जितना उसकी क्षमता है। इसकी क्षमता जो है मान के चलिए बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की है और हमने जो है यहाँ पर छत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की जो है रैम ले ली, ठीक। तो ये यूज़ कितना करेगा, केवल बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की, ठीक है, उतना ही यूज़ करेगा जितना इसकी ज़रूरत है उतना ही जो है ये रैम यूज़ करेगा। तो प्रोसेसर से आ, को सिलेक्ट करके जो है आप यहाँ पे रैम सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद होता है भैया एस एस डी कार्ड। अब इसका काम क्या होता है इसके बारे में भी जो है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए हम लोग का मोबाइल जो होता है ना, मोबाइल जो होता है उसमें क्या करते हैं हम लोग, उसमें जो है हमारा स्टोरेज के लिए इंटरनल मेमोरी लगी रहती है, ठीक। तो यहाँ पास जो है कंप्यूटर में भी जो है इंटरनल मेमोरी लगानी पड़ेगी, तो ये जो है स्टोरेज का काम करता है। अब कुछ लोग जो है अपने कंप्यूटर में एसएसडी कार्ड लगाते हैं, कुछ लोग जो है हार्ड ड्राइव डिस्क लगाते हैं। एसएसडी कार्ड या हार्ड ड्राइव डिस्क दोनों में से कोई एक लगा सकते हैं। अगर आप दोनों चाहें तो दोनों लगा सकते हैं, या अगर आप हार्ड डिस्क लगाना चाहते हैं तो हार्ड डिस्क लगा सकते हैं, एसएसडी कार्ड लगाना चाहते हैं तो एसएसडी कार्ड लगा सकते हैं। अगर आप दोनों एक साथ जो है हार्ड डिस्क और एसएसडी कार्ड लगाना चाहते हैं तो दोनों जो है चीज़ें आप लगा सकते हैं, ठीक। तो जब मैं अपना पीसी बिल्ड कर रहा था तो मेरे को यहाँ पास जब बहुत ही कन्फ्यूज़न होती रही कि क्या मैं दोनों लगा सकता हूँ, एक लगा सकता हूँ या एक लगाऊंगा तो एक चलेगा कि नहीं, ये वाला जो है कन्फ्यूज़न जो है दिमाग में थी, ठीक। तो मैं जो है आपको बता देना चाहता हूँ कि ये दोनों में से दोनों लगा सकते हैं आप, या चाहें तो एक लगा सकते हैं, या चाहे दोनों में से एक जो है आपको लगाना ही पड़ेगा, ठीक है, तीसरा ऑप्शन नहीं है। दूसरी चीज़ इसमें ये है कि ये एसएसडी कार्ड और हार्ड ड्राइव डिस्क में अंतर क्या है। तो भैया मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि सेम कंप्यूटर है, ठीक है, और दो ठो कंप्यूटर है और उसमें जो है सभी चीज़ें सेम है, लेकिन एक कंप्यूटर में जो है एसएसडी कार्ड लगा है और एक कंप्यूटर में जो है हार्ड ड्राइव डिस्क लगा है। तो हमने जो है विंडो टेन इंस्टॉल कर दिया दोनों में। अब जो है हमने कंप्यूटर ओपन किया तो सबसे पहले जो है एसएसडी कार्ड वाला जो कंप्यूटर होगा वो चालू हो जाएगा। तो जिस कंप्यूटर में एसएसडी कार्ड लगाएंगे ना आप, वो कंप्यूटर जो है थोड़ी तेज़ चलेगा, उसमें कोई भी फाइल या कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे, उसको ओपन करेंगे, उसको चलाएंगे तो वो थोड़ी तेज़ रन करता है, ठीक। तो ये होता फ़ायदा एसएसडी कार्ड लगाने का। तो ये हो गया एसएसडी कार्ड। अब एसएसडी कार्ड में भी जो है बहुत सारे टाइप आते हैं। ये जो है एम डॉट टू वाला है, देखिए यहाँ पास जो है टाइप लिखा हुआ है एम डॉट टू, और एक और भी आते हैं दो तीन, एक साटा एसएसडी आता है, एक और आता है, उसके बारे में मेरे को नहीं पता। तो इस चीज़ को भी जो है ध्यान देना पड़ता है। ध्यान क्या देना पड़ता है भैया कि जब आप एसएसडी कार्ड मान के चलिए आपने जो है लिस्ट बनाई और उसमें जो है एम डॉट टू वाला जो है ये वाला जो है एसएसडी कार्ड लगाना चाहते हैं, और आपने जो है जब मदरबोर्ड ख़रीदा, ठीक है, ये देखिए मैंने आपको बताया था एम डॉट टू जो है स्लॉट इसमें है, तो आपने जो मदरबोर्ड ख़रीदा उसमें जो है एम डॉट टू वाला जो है एसएसडी कार्ड नहीं लगेगा, उसमें ऑप्शन ही नहीं है, तो यहाँ पर जो है आप फंस जाएंगे, ठीक है। तो जब आप लिस्ट बनाइएगा तो आप ध्यान दीजिएगा कि अगर आप ये वाला एसएसडी कार्ड लगाने वाले हैं अपने कंप्यूटर में तो देखिएगा कि मदरबोर्ड में जो है ये वाला स्लॉट, ये वाला जो प्लग होना चाहिए, ये जहाँ पे इसको फिट कर आ, किया जा सके ये वाले एसएसडी का, ठीक है, ये वाले एसएसडी को जहाँ पे फिट किया जा सके वो वाला जो है जगह होना चाहिए उस मदरबोर्ड में। तो ये जानकारी कहाँ पता चलेगी? ये जानकारी जो है आप जब मदरबोर्ड ओपन करेंगे तो वहाँ पे जो है पता चल जाएगा कि उसमें जो है एम डॉट टू वाला जो है एसएसडी कार्ड लगेगा कि नहीं लगेगा, ठीक है। कितने लोग जो है यहाँ पास भी जो है कंफ्यूज हो जाते हैं। अब जो है हम आते हैं यहाँ पास पीएसयू में, पावर सप्लाई यूनिट। अब ये होता क्या है? तो भैया ये जो चीज़ होती है ना, ये पावर देने का काम करती है कंप्यूटर को, पावर मतलब करंट देने का काम करती है। अब देखिए यहाँ पास जो है वाट भी लिखा हुआ है 550 वाट, ठीक। और दूसरी चीज़ ये है कि हमेशा जो है ब्रांडेड अच्छी कंपनी का जो है हमको पीएसयू या कोई भी सामान लेना चाहिए, अच्छी कंपनी का लेना चाहिए, ताकि जो है हमारा जो सामान है वो अच्छा परफॉर्मेंस दे और बिगड़े ना, ख़राब ना हो, ठीक है। इसीलिए जो है हम अच्छी कंपनी का जो है सामान लेते हैं, वो बेस्ट होता है, अच्छा होता है। तो क्रोसर हो गया और एन जेड एक्स टी का हो गया और गीगाबाइट का हो गया, इनका जो है पी एस यू जो है आपको मिलता है, तो इनका जो है आप पी एस यू ख़रीद सकते हैं। और पी एस यू लेते समय जो है आपको बस केवल एक ही चीज़ ध्यान रखनी रहती है कि क्या करिएगा कि जितने भी आप जो है आइटम ख़रीद रहे हैं, जितने भी पार्ट जो है आप अपने कंप्यूटर के ख़रीद रहे हैं, उन सभी के वाट देखिए कि उसमें जो है कितना वाट यूज़ होगा, ठीक है। ये देखिए वाट जो है यहाँ पास लिखा रहता है हर, जैसे कि हमने प्रोसेसर लिया तो प्रोसेसर में भी जो है वाट लिखा रहेगा, तो वो कितने वाट जो है पावर लेगा, उन सभी वाट को जो है यहाँ पे आपको लिस्ट बना करके और जोड़ देना है, ठीक। ये देखिए पैंसठ वाट जो है यहाँ पर लिखा हुआ कि पैंसठ वाट जो है यूज़ करेगा प्रोसेसर। ग्राफिक कार्ड भी जो है यहाँ पर दिया रहता है, मदरबोर्ड में भी जो है दिया रहता है कि कितना वाट जो है ये यूज़ करेगा, ठीक है। तो उन सभी वाट को जो है आपको लिखना है और लिस्ट बनाकर एक कॉपी में जोड़ देना है। और जितना आए, जैसे मान कर चलो 330 वाट आपका जोड़ने पे हो रहा है, तो उससे 100-200 वाट जो है ज़्यादा ही जो है आपको पी एस यू लेना रहता है, ठीक है। कम मत लीजिएगा, ज़्यादा ले लीजिएगा। जितना ज़्यादा रहेगा वो उतना ही अच्छा रहेगा, उतना ही जो है आपका कंप्यूटर सुरक्षित रहता है और आपके कंप्यूटर में कभी जो शॉर्ट सर्किट नहीं होती है, ठीक। तो पी एस यू लेते समय जो है आपको इस बात का ध्यान देना रहता है। उसके बाद आता है भैया कैबिनेट। कैबिनेट क्या होता है? कैबिनेट जो होता है ये चीज़ होता है बॉक्स, इसी में जो है सभी चीज़ें फिट की जाती हैं। पी एस यू भी जो है यहीं पे लग जाएगा, जो मैं अभी दिखाया था, जो पावर देने का काम करेगा वो भी जो यहीं पे फिट हो जाता है, ठीक। यहाँ पास नीचे जगह रहती है पी एस यू की, वहाँ पे जो है पी एस यू फिट हो जाता है। और मदरबोर्ड भी जो है यहाँ पे लग जाता है, फ़ैन भी लग जाते हैं, सभी चीज़ें जो है ये कैबिनेट में आके फिट हो जाती है। कैबिनेट लेते समय जो है हमको क्या ध्यान देना रहता है कि कैबिनेट जो है बड़ा रहे, और हमको ये चीज़ देखनी रहती है कि ये जो मदरबोर्ड होता है इसकी साइज़ क्या है, ठीक है। उस साइज़ को जो है आपको पता करना है और पता करने के बाद जो है यहाँ पे आपको देखना है कि ये वाले पी सॉरी कैबिनेट में कौन कौन सा जो है मदरबोर्ड फिट हो जाएगा। इसमें भी जो है साइज़ आती है, एक्स एल आई से करके जो है रहता है साइज़, उसके बारे में जो है मैं मेरे को अच्छे से नहीं पता, लेकिन इसकी जो है साइज़ होती है, ठीक है। तो उस साइज़ का जो है आपको देखना है कि आपका मदरबोर्ड का साइज़ कितना है, और इसमें जो है डिटेल में जाके पढ़िए कि इसमें जो है कौन कौन से जो है साइज़ के, आ, ये देखिए मैं ऊपर ही दिखा देता हूँ, यहाँ पास डिटेल में जाएंगे सपोर्ट, ठीक है। ये देखिए मदरबोर्ड सपोर्ट लिखा है, तो मिनी आई टी एक्स लिखा है, माइक्रो ए टी एक्स लिखा है या एंड ए टी एक्स लिखा है। तो ये जो है जितने भी जो ये मॉडल लिखे हैं ना, ये सभी मॉडल के जो है मदरबोर्ड, ये वाले मदरबोर्ड, इन साइज़ के जो है मदरबोर्ड इसमें जो है फिट हो जाएंगे। ठीक, तो यहाँ पास जो है हम आते हैं मदरबोर्ड में, यहाँ पास देख लेते हैं कि मदरबोर्ड की साइज़ कितना है। तो यहाँ पास जो है साइज़ भी लिखी रहती है, यहाँ पास देख लेते हैं, सॉकेट लिखा है और यहाँ पर साइज़ के बारे में जो है कहीं ना कहीं पे मेंशन किया होगा, कहीं ना कहीं पे बताया होगा, मैं जल्दी में हूँ। तो यहाँ पर जो है आप साइज़ आकर जो है चेक कर सकते हैं कि इसमें जो है कितने साइज़ का है। ये देखिए यहाँ पास जो है मैक्स लिखा है, ठीक है। तो इसमें जो है आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि कौन सा मैक्स वाला जो है ए टी एक्स मैक्स, यहाँ पास जो है अभी अच्छे से नहीं दिया है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आपको पता करना पड़ेगा, ठीक। उसके बाद जो है आप ये कैबिनेट सेलेक्ट करिएगा। कैबिनेट कुल मिलाकर ये भैया कि कैबिनेट सेलेक्ट करते समय जो है आपको ये ध्यान देना रहता है कि कैबिनेट में जो है कौन कौन से मदरबोर्ड की साइज़ जो है इसमें फ़िट हो सकती है, ठीक। फिर उसके बाद जो है आपको ये कैबिनेट सेलेक्ट करना रहता है, ठीक। उसके बाद जो है भैया आता है आ, ये देखिए, ये होता है भैया कूलर। अब ये क्या है, अब इसके बारे में जो है मैं आपको बताता हूँ। देखिए होता क्या है कि जब हम अपना कंप्यूटर चलाते हैं तो हमारा प्रोसेसर जो है वो गर्म होता है, बार बार जो है गर्म होगा और गर्म होने से जो है उसकी स्पीड जो है कम हो जाती है। स्पीड क्या होती है, मैंने जो है आपको दिखाया था कि कितना गीगाहर्ट्ज़ पे जो ये चलता है, वो स्पीड जो है उसकी कम हो जाएगी, गीगाहर्ट्ज़ जो है कम चलने लगेगा। अभी जो ठंडी का समय है तो मेरा जो कंप्यूटर है ये देखिए, इसकी जो स्पीड जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि three four point three point के आसपास, चार के आसपास जो है, चार गीगाहर्ट्ज़ के आसपास जो है चल रहा है। कुछ भी जो है अभी नहीं चला रहा हूँ, लेकिन इसकी स्पीड जो है इतना बता रहा है, ठीक। तो जो बूस्ट स्पीड होती है वो कम होने लगती है जब प्रोसेसर गर्म होता है। तो गर्म होने के बाद जो उसको ठंडा करने के लिए ये कूलर रहते हैं, ये एयर कूलर है, कुछ जो है ये वाले कूलर भी आते हैं, चलिए मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए ये लिक्विड कूलर है, ठीक है। तो ये कूलर जो है क्या करते हैं, ये देखिए ये जो है ना, ये देखिए यहाँ पास ये जो है दिखने में कुछ ऐसा है, देखिए ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। यहाँ पास जो है पाइप लगी हुई है और ये छोटा सा जो है हुक दिखाई दे रहा है आपको, ठीक। यहाँ पास जाएंगे, ये देखिए एकदम पूरा साफ साफ समझ में आ रहा है। तो ये जो है फ़ैन वाली जगह पे लग जाएगा और ये वाला चीज़ जो होता है, ये हुक जो होता है, ये जो तांबे का जो परत दिखाई दे रही है, ये जाके प्रोसेसर में जाके फिट हो जाती है, ठीक। और ये जो है कुछ रंगीन टाइप का जो ये चमकते रहेगा, ठीक। ये आरजीबी जो है चमकेगी यहाँ पास जो है हमारे कैबिनेट के अंदर, ठीक। तो ये जो है क्या करता है, प्रोसेसर को ठंडा करने का काम करता है। जितना प्रोसेसर ठंडा रहेगा उतना ही जो है आपका प्रोसेसर मस्त एकदम तगड़े से काम करेगा, ठीक। तो यहाँ पास जो है आप सभी को ये वाला चीज़ भी जो है आपको ख़रीदना पड़ता है और इसको भी जो है लेना पड़ता है एक पीसी बिल्ड करते समय, गेमिंग पीसी बनाते समय, ठीक। तो इसको भी जो है आपको परचेज़ करना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें जो है ख़रीद कर आपको क्या करना है, सबको जो है जोड़ देना है। और जोड़ने के लिए जो है एक वीडियो बनाऊंगा मैं आने वाली अगले वीडियो में जो है बताऊंगा कि कैसे कैसे जो है प्लग को लगाया जाता है, ठीक है। बहुत सारा जो है मदरबोर्ड पे जो है सॉकेट रहते हैं, उनमें कैसे कैसे चीज़ें जो है सब कुछ फिट की जाती हैं, उसके ऊपर जो है मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा और उसमें बताऊंगा। तो जैसे ही आप वो सभी चीज़ें जो है आपस में जोड़ देंगे, फिट कर देंगे, कैबिनेट में जो है सभी चीज़ें लगा देंगे और कंप्यूटर चालू करेंगे तो आपका जो है कंप्यूटर वो चालू हो जाएगा, आपका सीपीयू जो है वो तैयार हो जाएगा, ठीक। तो सीपीयू तैयार होने के बाद जो है आपको एक मॉनिटर लेना पड़ेगा, एक कीबोर्ड, एक माउस अच्छा वाला लेना पड़ेगा, कीबोर्ड भी जो अच्छा वाला लेना पड़ेगा और मॉनिटर भी जो है अच्छा वाला लेना पड़ेगा अगर आप अच्छा खासा जो है गेमिंग करना चाहते हैं तो, ठीक। तो इनके बारे में जो है मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें बताऊंगा कि मॉनिटर कैसे लेते हैं या कीबोर्ड कैसे लेते हैं या माउस कैसे सेलेक्ट करते हैं, उस पर जो है मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, उसमें जो है आप सभी को बताऊंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल इतना ही था। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो है आप सभी को अच्छी लगेगी। पसंद आए तो लाइक करिएगा, कुछ भी कहना हो कमेंट करिएगा, चैनल अच्छा लगे तो चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो को क्लोज होने से पहले जो है मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि मान के चलिए आप जो है सभी पार्ट अमेज़ॉन से ख़रीदने वाले हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि अगर आपको अमेज़ॉन से भी जो है सस्ता में चाहिए, मान के चलिए अगर आप पचास हज़ार का जो है पीसी बिल्ड करने वाले हैं और आप जो है अमेज़ॉन में जो है सभी चीज़ें जो है ख़रीद देख लिए हैं और उसको जो है ख़रीदने की सोच रहे हैं, मनसा बना लिए हैं कि मैं जो है ख़रीद कर पीसी बिल्ड करूँगा, तो ऐसे में जो है आपको ये महंगा पड़ जाएगा। अगर आप दिल्ली जाते हैं और दिल्ली में जो है एक नेहरू प्लेस है, वहाँ पर जाकर आप कंप्यूटर के पार्ट ख़रीदेंगे तो वहाँ पास जो है सभी पार्ट जो है जितने भी पार्ट जो है मैंने यहाँ पे दिखाया, प्रोसेसर हो गया, चाहे हो गया आपका ग्राफिक कार्ड, ठीक है, या आपका जो है मदरबोर्ड हो गया, ये सभी चीज़ें जो है दिल्ली के नेहरू प्लेस में जो है थोड़ी आपको सस्ती मिल जाएगी। अगर पचास हज़ार का जो है आप पीसी बिल्ड करने वाले हैं, अमेज़ॉन में जो है पचास हज़ार का जो सामान मिल रहा है वो आपको दिल्ली में पंद्रह हज़ार सस्ता या बारह हज़ार या दस हज़ार के आसपास जो है आपको सस्ता पड़ जाएगा, ठीक है। पंद्रह हज़ार तो मेरे को लगता है मिनिमम जो है आपको सस्ता पड़ ही जाएगा। अमेज़ॉन में जो है बहुत ही महंगा कंप्यूटर के पार्ट मिलते हैं, ठीक। तो अगर आप दिल्ली में जाकर ये पार्ट खरीदेंगे तो आपको जो है सस्ता पड़ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल इतना ही था और वीडियो क्लोज़ करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में।